Good morning friends and welcome back to a new vlog. Daily routine हुआ हमारा स्टार्ट और सुबह सुबह हो रही होती है बहुत ही ज़्यादा भागम भाग। खैर नीर का टिफिन बॉक्स हो गया था रेडी, नमकीन सेवियाँ, और वो चला गया था स्कूल। और मुझे भी जल्दी निकलना था ऑफिस के लिए, तो सारे काम थोड़े से स्पीड पे हो रहे थे, तो फटाफट से रेडी होके मैं चली गई थी अपनी मॉर्निंग वॉक पे। आज धूप तो कम थी लेकिन ह्यूमिडिटी थी बहुत ही ज़्यादा। खैर around thirty nine hundred steps complete करे और मैं पहुंच गई थी घर और जाते ही रेडी होके स्टार्ट कर दिया था लंच एंड ब्रेकफास्ट की तैयारी। लंच में आज बनाई थी बहुत ही सिंपल सी दाल तड़का और साथ ही में थोड़े से करेले, और करेले में मैंने यूज़ करे थे बेबी अनियन और बेबी पोटैटो। आलू में काफ़ी ज़्यादा मिट्टी थी तो उसको अच्छे से पहले धो लिया था और फिर छोटे पीसेस करके वापस पानी में डाल दिया था। तो आलू एंड प्याज पहले कर लिए थे फ्राई और थोड़ी देर बाद डाल दिए थे इसके अंदर कटे हुए करेले, और करेले डाल के भी थोड़ी देर इसको फ्राई कर लिया और फिर डले थे बेसिक से मसाले और बिल्कुल लास्ट में अमचूर पाउडर। और प्लेन पराठे के साथ करेले लगते हैं बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और मेरा ये one of the favourite breakfast भी है। आलू प्याज एंड करेले की सब्जी आपकी भी फेवरेट है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सब कुछ था तैयार, पैक किया और हमारा भी टाइम हो गया था ऑफिस जाने का। विनायक को मेरे से भी जल्दी ऑफिस पहुंचना था तो बस जल्दी से वो भी पहले निकल गए। और शाम को वापस घर पहुंचने के बाद हमारी स्टार्ट हो जाती है ढेर सारी चिट चैट नीर के साथ, क्या हुआ पूरे दिन और इसकी कुछ हाईलाइट्स और कुछ झलकियाँ आपको vlog में भी देखने को मिलती हैं। मैं पापा को बोला था हम बीकानेर वाला आ जाते हैं, कुछ चाट वगैरह खाते हैं।
तो क्या बोला?
कह रहे मैं लेके आऊँगा। ये क्या बात होती है, वहीं पर खा लेते हैं हम।
तो क्या लेके आए?
मुझे क्या पता क्या लेके आते हैं, पता नहीं क्या लेके आएंगे।
क्या ले कुछ अगर तो बोल दो उनको कुछ रसमलाई, ब्रेड पकौड़ा, समोसे, रा, राज कचौरी।
रस मलाई नहीं नहीं, मेरा वो खाने का मन कर रहा है कुछ, मतलब दही भल्ले राज कचौरी टाइप, कुछ चटपटी सी चाट टाइप।
तो आपने मेरे को क्यों नहीं, आपने क्यों फिर जब आपको पता है कि आपने
समोसा कौन नापता है? चटनी के लिए वो लेके आओ जरा,
चम्मच लेके आओ।
मेरे को आपने मेरे को कम देना तो आपने मेरे को छोटा समोसा क्यों दिया? क्योंकि ठीक है, और एक जो हाँ ठीक है लाओ दो, हाँ मेरे को अपनी तबीयत का ध्यान नहीं, मेरे को
खा लेना आप, दस समोसे खा लो, अपनी अपनी तबीयत का खुद ध्यान रखो, दस समोसे खा लो। ये क्या तरीका है पापा का समोसा खाने का?
ना।
कौन खाता है ब्रेड में डाल के समोसा?
हाँ, इतनी बन समोसा कसौली में इतना मशहूर है, वो भी तो ब्रेड ही है।
आए
मेरी चाय, और कुछ मिले ना मिले चाय जरूर मिलनी चाहिए। योगा के बदले समोसा, मैडम को जाके बोलना। योगा वाले बच्चे तो समोसा खाते भी नहीं, मन कर रहा था इसलिए मंगवाया।
वापस छुड़वा।
आज मैंने शायद दुनिया के सबसे कूल फादर देखे। लिफ्ट में उनकी जो बेटी है उसने बहुत तेज रोना शुरू कर दिया कि मैंने I card नहीं पहना है। बस उसकी खड़ी हुई थी स्टॉप पे, आने ही वाली थी, और वो इतना रोई इतना रोई। अगर कोई और होता ना, मैं होती या विनायक भी होते, तो हम ज़बरदस्ती खींच के बस में बिठा देते। उसके पापा उसको वापस लेके गए घर, बस मिस हो गई, फिर उसको स्कूल छोड़ने गए। अभी हम नीर के साथ यही डिस्कस कर रहे थे कि अगर उस बच्चे की जगह ये होता और I card ना पहनने की वजह से रोता तो क्या होता? चलो बताओ, मम्मा और पापा क्या करते?
मैं रोने लग जाता, खींच के उठा के एक धमकी भी दे, एक थप्पड़ मारूंगा अभी चल बस पे, धमकी देते और उसे खींच के लेके जाते, जमीन पे लेटा हो तो जमीन से खींच के हाथ मेरे पीठ रगड़ रगड़ के घिस रही है पीछे, और उधर फिर भी खींच के लेके जा, चल चल छोड़, I card का क्या करना है, ये घिस जाती मेरी, फट जाती पीछे से शर्ट।
ऐसे तो नहीं होता, दोनों ही जाते हैं।
इतना तो नहीं करते, लेके दोनों ही जाते हैं।
हाँ,
केजी की बात है, ये नीर जमीन पे लेट गया था कि बस मुझे आज छुट्टी करा दो, मैं बाकी सारे दिन जाऊंगा, आज मेरी छुट्टी करा दो।
I card I card के चक्कर में वहां पे ना तीन आंटियां बैठी हुई थी, रोते हुए तो बोला Aunty को स्कूल नहीं जाना, मेरे पापा को समझाओ। ऑनलाइन क्लास में तो मैम मैम एब्सेंट होंगे, बीच में थोड़ा फ्री पीरियड टाइम में उसमें रोब्लॉक्स खेलेंगे,
मेरी बात सुन लो, ऑनलाइन उसके अंदर ना कोई भी ना चैटिंग नहीं करोगे आप बच्चों के साथ।
चैटिंग में मैं गेम खेलूंगा।
चैटिंग में भी आप लड़ाइयाँ करने शुरू कर देते हो।
मैं चैट पहले बताओ और है
नींबू पानी है, हाँ और भी है, आराम से गिराना मत बस। राहत मिली कुछ गर्मी से हैं? जब भी मॉल वगैरह घूमने जाते हैं तो जो बुक लेता है फटाफट बुक शॉप पे भाग के वो नीर लेता है, लेकिन इस बारी मैंने लिया है। ये रही मेरी बुक, सुधा मूर्ति की बुक है, इसमें शॉर्ट शॉर्ट स्टोरीज है। तो आज नीर और मैं सेम ही बुक पढ़ेंगे। वैसे वो अपनी बुक पढ़ता है, ज़्यादा कौन सी होती है आपकी?
Famous five,
famous five, ज़्यादातर फेमस फाइव पढ़ता है और मैं अपनी पढ़ती हूँ। लेकिन आज हम ये साथ ही पढ़ेंगे सैल्यूट टू लाइफ। इसमें छोटे छोटे स्टोरीज़ हैं ह्यूमैनिटी पे और भी बहुत अच्छी अच्छी।
एक स्टोरी आप पढ़ दो, एक स्टोरी मैं पकड़ लेता हूँ।
ठीक है, तो बारी बारी से पढ़ते हैं। एक स्टोरी मैं पढ़ूंगी, छोटी छोटी स्टोरीज़ हैं इसके अंदर। मैं तीन स्टोरीज़ ऑलरेडी पढ़ चुकी हूँ, तो एक अब आप पढ़ना, एक मैं पढ़ूंगी।
तो अलग अलग है या फिर एक जॉइंट टाइप है?
अलग स्टोरी है, नहीं कोई कनेक्टेड नहीं है एक दूसरे से, अलग अलग स्टोरीज है।
पक्का?
हाँ हाँ पक्का।
ठीक है,
और ये जो आपको बुक मार्क दिख रहा है, ये नीर ने बनाया था डे केयर में। दिखा दो बुक मार्क, कितना प्यारा सा बनाया हुआ है।
देख के ऐसे मतलब आ, आ, ये ना काफी सारे इसमें हो सकता है अगर आपके पास, हाँ अगर आपके पास दो तीन पेजेस तो इसमें भी वो लग सकता है।
हाँ, ज़्यादा पेजेस भी इसमें आ सकते।
अगर आपको दो तीन पेजेस कुछ इंपॉर्टेंट पेजेस है आपको मार्क करना वो, पर आपके पास वैसा बुक मार्क है जो एक ही को मार्क करता है, तो ये इसमें एक ऐसा कुछ यहाँ पर बना होता है जिसको इसमें इसके अंदर अंदर रख
हम्म, अच्छा लगा है मुझे ये बुक मार्क, तभी मैंने ये वाला यूज़ कर रही हूँ। अच्छा बुक, मैं कैसे बुक पढ़ूँ बताओ? ये हाथ में मेरे बुक है, मैं कैसे पढ़ूँ बताओ मुझे,
पढ़ो ऐसे गोल के।
ऐसे कैसे मैं पढ़ूँ? आपको हैंड हटवा के पढ़ो ना। I love traveling, be it a tiny village or drought hit area or deserted mountain.
Please please पिज़्ज़ा मंगवा दो,
क्या प्लीज नहीं, क्या
प्लीज प्लीज
पापा से बात करो।
बुला दो।
तो ऐसे ही था आज का हमारा दिन। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you and good bye.